चोरी के मामले में पूछताछ के लिए बुलाए गए युवक का शव साढ़े पांच घंटे बाद फांसी पर लटका इमला। दरअसल पुलिस ने रविवार को रात आठ बजे पूछताछ के लिए Pankaj Kumar Beck को बुलाया था, जबकि उसका शव देर रात एक बजकर तीस मिनट बजे cyber cell से करीब 200 मीटर की दूरी पर प्राइवेट आई हॉस्पिटल के campus में संदिग्ध अवस्था में फांसी पर लटका मिला। IG Casey Agarwal के अनुसार TI समेत पांच पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। जांच के लिए SP Sarguja को निर्देश दिए हैं। मृतक Surajpur जिले के Bhatgaon थाना अंतर्गत ग्राम SalakaAghina का रहने वाला था। घटनास्थल पर मृतक के पैर जमीन से घुटने के बल टिके थे। वह सिर्फ अंडरवियर ही पहने था और शरीर पर चोट के निशान थे। हालांकि पुलिस बता रही है कि पूछताछ के दौरान दौरान वह शौच करने के बहाने बाहर निकला और चकमा देकर फरार होने के बाद फांसी लगा ली। परिजन का कहना है कि पुलिस कस्टडी से फरार होकर वह कैसे फांसी लगा सकता है। पुलिस के प्रतिवेदन पर न्यायिक मजिस्ट्रेट की उपस्थिति में पंचनामा कर शव का PM कराया। वहीं मृतक के पिता अमीर साय व भाई Nirmal ने बताया कि पंकज का कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है। उसके खिलाफ चोरी के कथित मामले में पुलिस ने पहली बार अपराध दर्ज किया है। उन्होंने पुलिस की कस्टडी में ही उसकी माया आने की आशंका जताई है। शव सड़क पर रखकर एक या जाम, दूसरी आयर घर जाते समय भाजपा नेताओं ने परिजन के साथ शव काय बनारस रोड पर रखकर चक्का जाम कर दिया। वे दोषी पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई सहित 50 लाख रुपए मुआवजे की मांग कर रहे थे। इससे ढाई घंटे तक बनारस रोड में आवागमन बंद रहा। प्रशासन की ओर से सहायता राशि के रूप में पचास हजार रुपए दिए गए। इसके बाद उन्होंने चक्का जाम समाप्त किया। डीजीपी बोले, हिरासत में अब मौत हुई तो मानेंगे एसपी की चूक, सीआर में लिखेंगे। डीजीपी डीएम अवस्थी ने हिरासत में हो रही मौतों के बाद चिट्ठी जारी कर सभी से कहा है कि ऐसी घटना होने पर पुलिस अधीक्षकों की चूक मानते हुए उनकी सीआर में इसे लिखा जाएगा। आरोपियों को हिरासत में रखने के नियम और मापदंड हैं। इसके पालन की जिम्मेदारी एसपी और नगर पुलिस अधीक्षकों की होगी। पीएम इरपायर में इमले चाइट के इंसान पीएम करने वाली टीम के सदस्य गाय राजीव कुमार वर्मा ने बताया कि युवक की मौत फांसी लगने से हुई है। उसके पैर व हाथ में चोट के निशान हैं। ये कैसे आई है, इसके बारे में अभी नहीं बताया जा सकता।